हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं पालक का सूप, जो कि बहुत हेल्दी, बहुत टेस्टी, क्योंकि होली का टाइम बीत चुका है, अनहेल्दी फूड बहुत कुछ खा लिया है, जो कि घर में ही बना हुआ तला भुना ये सब। तो चलिए बनाते हैं पालक का सूप। एक कटोरी हमने पालक ले ली है, पालक के सिर्फ पत्ते पत्ते लिए हैं और इसमें हमने डाल दिया है डेढ़ ग्लास पानी फ्रेश, और इसको हम करेंगे बॉयल। तो देखिए बॉयल होने लगा है, इसमें हम डाल देंगे चीनी हाफ टी स्पून और थोड़ा सा डाल देंगे नमक, जिससे कि पालक का जो कलर है वो बैलेंस बना रहे, अच्छा बना रहे, ग्रीन का ग्रीन रहे। तो इसी तरह से बॉयल कर लेंगे। देखिए एक मिनट तक बॉयल करना होगा और हमारी पालक की पत्तियाँ बॉयल हो जाएंगी। तो हम फ्लेम को करेंगे बंद और इसे कर लेंगे ठंडा। तो ये देखिए इसे बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं। तो देखिए कि हमें इस पानी का क्या करना है, क्योंकि बॉयल करते हुए इस पानी में भी बहुत सारा न्यूट्रिशन चला गया है, तो उसका यूज़ करेंगे। तो देखिए ये हमने लहसुन ले ली है पाँच से छः कलियाँ और एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको हमने क्यूब्स में कट किया है। ये हमने काट लिया एक टमाटर जिसका हमने पल्स अलग निकाल के रख दिया है, टमाटर अलग काट कर रख लिया है। और ये देखिए पल्स और पालक एक में ही ग्राइंड कर लेंगे मिक्सी के जार में डालकर, और टमाटर को क्यूब में ऐसे ही रखेंगे। तो ये देखिए पीस लिया है, पालक पीस कर अलग निकाल लिया है, मगर मिक्सी के जार में जो थोड़ा बहुत रह जाता है पालक, उस जो पानी में हमने पालक बॉयल की थी वही पानी डालकर निकाल लेंगे। तो ये देखिए हम डाल देंगे अपना बटर, आप इसकी जगह पर घी भी ले सकते हैं, और हींग दो से तीन पिंच। ये देखिए गाइस चॉप किया हुआ लहसुन और प्याज ऐड करेंगे और इसको हल्का हल्का सा भून लेंगे, बहुत नहीं भूनेंगे, बस हल्का सा सोटे करेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो देखिए हमने प्याज का कलर बिल्कुल चेंज नहीं किया था और हमें टमाटर ऐड करें तो टमाटर को भी हल्का सा भून लेंगे। एक ये देखिए अब हमारा भुन चुका है, तो हमने पालक जो पीस के रखा था वो इसमें ऐड करेंगे। और जो पानी जो बचा था बॉयल किया हुआ पानी वो इसी में हम ऐड कर देंगे। अब हम इसको पका लेंगे। देखिए अभी आपको ये दिख रहा होगा पतला पतला सा फीका फीका सा, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखिए स्वाद के अनुसार नमक। अभी देखिए ये देखिए हमने ले लिया है एक स्पून कॉर्न स्टार्च, जो कि हम पानी में बैटर इसका बना करके डालेंगे। तो ये देखिए घोल लिया है हमने। अब इसको हम डाल देंगे, जिसकी वजह से इसमें थिकनेस आ जाएगी और ये बहुत यम्मी टेस्टी होटल स्टाइल बनकर तैयार हो जाएगा पालक का सूप। इसमें और हरी सब्जियां वगैरह आप ऐड कर सकते हैं। हमने सिर्फ टमाटर और प्याज ऐड किया हुआ है, आप बीन्स है और बेबी कॉर्न है ये भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर और हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर तीखे के लिए। तो उसको मिलाएंगे अच्छे से।
ये देखिए बॉयल अच्छे से होने लगा है। तो अपनी इच्छा के अनुसार जितना थिक आप चाहते हैं उतना थिक आप कर सकते हैं। अब हम इसमें खट्टे के लिए नींबू नहीं यूज़ कर रहे हैं, हम यूज़ कर रहे हैं चिली चिली सॉस, क्योंकि ये हमारे सूप को ना खट्टापन देगा और थोड़ा सा चटपटा बनाएगा। आप इसकी जगह पर नींबू ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हमने आज चिली सॉस यूज़ किया है। तो चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं, अपना दिखाते हैं बनकर तैयार है हमारा सूप। और देखिए इतना यम्मी, जैसा हमें थिकनेस चाहिए बस वैसा ही है। इसमें आप बेबी कॉर्न वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, ग्रीन वेजेस भी यूज़ कर सकते हैं, जो आप कहाँ चाहें वो सब्जियां यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने एक टोस्ट के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो जिसके साथ सर्व करना चाहें उसके साथ सर्व करें। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी है। गरम गरम सर्व करें और अपने आप को हेल्दी रखें। अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share, और कमेंट में लिखना ना भूलें कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you, bye bye.